दिवाली की मिठाईयां खा खा के छोटू का मन भर गया था. अब छोटू सोचने लगा कि काश आज तो पिज़ा खाने को मिल जाता तो मज़ा आ जाता. यह सोच कर वो मम्मी के पास गया और उनसे बोला, मम्मी आज तो मेरा मन पिज़ा खाने का कर रहा है. तब मम्मी ने कहा बेटा पर पिज़ा बनाने का सामान तो अपने पास है नहीं. तु एक काम कर अपने पापा को फोन लगा कर बोल दे वो बाजार से आते हुए. पिज़ा मेकिंग का समान लेकर आ जाएंगे ताकी में उनके सामान लेकर आते ही. तुझे फटाफट से बना कर खिला दूंगी. और छोटू ने पापा को फोन करके जल्दी से पिज़ा मेकिंग के सामान लेकर आने का बोला. थोड़ी देर बाद छोटू के पापा बाजार से घर आए. और छोटू की मम्मी को सामान देकर बोले मेरे लिए भी सेंडविच बना देना. उधर पकोडा सींग और चाचा टिंगो के वीडियोस देखने लगा. और मम्मी ने फटाफट से पिज़ा और सेंडविच बना कर छोटू और उसके पापा को खिलाया और पुछा. बताओ कैसा बना पिज़ा और सेंडविच? छोटू ने कहा, मम्मी मजा आ गया मुझे तो. आप पित्रो आज आपकी मम्मी ने खाने में आपके लिए क्या बनाया है? तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं.